हेलो एरिवान वेल्कम तो मैं चानल आयम अनत और आज मैं स्केच पेंट सींगरी पेंटिंग करने जा रहे हूं उसके लिए हमें चाहिए वाइट शीट कलरफुल पेंज स्केच पेंज ब्रश प्लास्टिक शीट और वाटर ग्लास वाटर तो मैंने लिया है पॉलिथेन प्लास्टिक का और उस पे कुछ इस तरह से कलरफुल पेंज लगा दिये हैं वाइट और ब्लाक को छोड़ किया कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं तेंग कुछ इस तरह से हमाल रेडी हो चुका है और अगर आपको कोई पेंज उस करना है में शर्व ग्लॉसी टाइप का हो अगर आपके पास प्रेश नहीं है तो आप हैंड का उस भी कर सकते हैं तो कुछ इस तरह से हमने अपने प्लास्टिक शीट पर प्रेस करना है वाटर वाला एरिया पे लगा के और कुछ इस तरह से उठाएंगे तो वो जो वाइट गैप से उसको हम ब्रश की हैप से और वाटर की हैप से फिल कर देंगे स्प्रेड कर देंगे अब हम दूसरे साइड पर सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे अब मैंने एक ब्लाक आउटलाइन लगा दी है और ब्लाक आउटलाइन के बाहर जो वाइट स्पेस पड़ी है उस पे भी आप ब्लाक कर सकते हैं मैंने नहीं किया है आप कर सकते हैं फिर कुछ इ हिल्स बनाने हमने छोटे-छोटे से जैसे आप देख सकते हैं और उसको फिर हम ब्लाक कलर से फिल कर देंगे तो फिल होने के बाद मैं कुछ इस तरह से कोकनेट ट्री बना रही हूं तो कोकनेट ट्री कैसे बनाते हैं देखिए थूरा से क्लियर नहीं है क्योंकि मैं फॉर्स टाइम किस चीज का टूर्टॉरियल दे रही हूं कैसे बनाते हैं और मेरा हैं बीच में आ रहे हैं तो आपको चीज़ां से दिख नहीं रहा पर आई थिंक आपको समझ आ जाएगा क्योंकि मैंने बहुत हो चुका है प्लीज लाइक इस वीडियो शेयर इट और कुछ इस तरह से लखना बटन थैंक यू गाइस वाचिंग बाई प्लीज लाइक शेयर झाल